के लिए आखिर CISA की प्लामिंग क्या है वो कैसे इन बोर्ड एक्जामिनेशन को कंड़क्ट करना चाहती है जैसा कि उसने टाइम टेबल निकाल चुका है कि इसके सारे प्रोग्राम को दुरुष्ट कर ले जैसा कि एक बहुत अच्छे और रेप्टेड स्कूल के प्रिंस्प जाता है कि वो एक्जामिनेशन प्रोसेस से जुरे हुए हिस से रहे क्योंकि वहां से कई बार CISC के लिए कई तरह के पर सैंपलिंग और धेर सारे हेल्प जाते रहे हैं उनके क्या इंफॉर्मेशन या अपडेट रहे हैं जिसको मैं आपके साथ बताना चाहूंगा उन्होंने जो बाते इंपॉर्टेंटली बताई है टाइम टेबल को क्लियर किया है उसके मुताविक सबसे पहले CISC की प्ला प्लादा ICSE के जो इवैलुएटर सब्जेक्ट इस्पेसिलाइड रहे हैं उनको लगाया जाएगा बैक टू बैक एक्जामनेशन सुरू होने के वीदीन और भी कॉपी की चेकिंग का काम सुरू होगा यही काम और यही बात ISE क्लास 12 के स्टूडेंट के साथ भी होगी कि ए तब सीधा सा है कि रिजर्ट सबसे पहले आने कि CISC की अभी के समय में प्लानिंग और वही उसका मतब्ब है अब रिजर्ट आने के जो अभी के टाइम टेवल दिये गए उसके मुताबिक है कि ए रिजर्ट में के 15 तरक आने की पूरी संभावना है के लिए जिस तरह से ट्रेनिंग टीचरों को दिये गाए एक्जामनर सुपरवाइजर और उनसे बड़े हिरार्की लेबल के हैं जो कौपी के चिकी और बाकी सारे प्रोसर से जूर होते हैं उनके लिए बताया गया है कि उनकी संख्या करीब 9000 से ज्यादा है 10,000 बता जाते मोटे तोर पर ऐसे टीचरों को लगातार ट्रेनिंग दिये गाए के ट्रेनिंग का काम नवेंबर रिसंबत और बचे खुचे में जैनवरी में भी होंगे तो डिफरेंट स्टेट में भी इस तरह से और्गनाइज किये जाते रहें जैसे कि बैंगलोर में फिर कोलकाता है फ अधिया है और चन्ने भी साहिव संप सेंटर रहे हैं इन सारे पॉइंट्स को बताने का और है कि एक्जामनेशन होने के दौरान होने से में और एक्जामनेशन होने के बाद कि प्रोसेस होंगे उस व्हुनीक आईडिय और इंडेक्स सबसे जादा मतलब कि के reject रुकने की संभावना बगती है इसलिए इसको confirm कर ले और अपने नाम अपने फादर के नाम मदर के नाम जितने भी डेट अप वर्थ के साथ साथ अन्य सारी डिटेल है इनको confirm करने के स्कूलों से भी कही गई हैं साथ में एक और बाते कही गई है टीचरों से कि वे जब एक्जामनर और होने के बाद से पहले इन बातों को confirm करें कि कोविड सेफ्टी प्रोटोकॉल को फॉलो करते हुए इस टूडेंट ने सारे डिटेल बढ़े और स्टूडेंट के हेल्थ चेक जो एक्जामनेसन प्रोसेस हैं वे होम सेंटर पर होगे और उन उस दोरन यह सकूलों की जिम्मवारी बंती है कि वे अपने जितने भी स्टूडेंट हैं या एक्जामनेशन प्रोसेस से जुरे हुए चीचर हैं उन सो भी पूरी तरह से स्वस्त माहौल में रखा जाए जिस तरह से बातावरन थोड़ा सा गड़बर भी होते जा रहे हैं ठंड का भी माहौल रहेगा नौर्थ इंडिया में साउ स्वेरी कंडिशन बेटर प्रोवाइड के जाए इस्टूडेंट टीचर्स और एक्जामनेशन प्रोसेस जुए जितने भी स्कूल है उन सब ही को सेफली सेक्योर्ली क्वेस्चन पेपर के पहुचाए जाने आंसर सीट को देने और आंसर सीट के बाद स्टूडेंट के जो होम सेंटर होंगे वहां से पर्टिकुलर सेंटर में डिस्पैच के लिए गाइड लाइन उसी दौरान मिलेंगे यानि किसी आईसी कम्मुनिकेट करेगी अपने लोकल जो सेंटर के थुरू है और इसने देजबर में कई लोकल सेंटर बनाए हुए है यानि कि अस्थानिय से सेंटर देजबर में बाटा हुआ है उनसे वह कंड़क्ट करती एक्जामनेशन प्रोसेस को तो कम्मुनिकेट करेगी इन एक्जामनेशन प्रोसेस 2023 को इसका यही है और इसके साथ दो क्वाइंट और भी बताएगा है जो कि कॉपी चेकिंग से संबधित है तो अभी मैं उस